हलो दोस्तो आज हम लोग सेखेंगे कैसे identify किया जाता है primary और secondary transformer का ठीक है according to theory क्या होता है यह step-down transformer का diagram है तो जो step down transformer है उसमें जो winding होती है वो ज्यादा होती है और secondary में कम होती है ठीक है तो जो winding ज्यादा है means इसका register ज्यादा होगा और इसका कम होगा ठीक है इसका register ज़्यादा होगा और इसका कम होगा तो ठीक है यह transformer है यह small छोटा सा transformer है 230 volt वाला ठीक है जो बड़े-बड़े transformer होते हैं उनमें numbers दिये रहते हैं और letters दिये रहते हैं identify करने के लिए मतलब जो primary side होता है वो capital से दिखाया जाता है capital A हो गया capital B हो गया और जो secondary side होता है वो small a small b से दिखाया जाता है और कभी-कभी ryb भी यूज़ करते हैं ठीक है तो यह हमारा छोटा transformer है इसका register चेक करने के लिए हमें multimeter का requirement है multimeter या तो ohometer भी आप use कर सकते हो ठीक है तो पहले हमें जो यह transformer है इसके wire को घिसना पड़ेगा क्यूंकि इस पर lamination की coating होती है ठीक है इसको पहले proper घिस लेंगे सारे side को अच्छे से गिस लें क्योंकि जो coating होती है वह lamination की coating निकल जानी चीए तो ही वह multimeter अच्छे से reading दे पाएगा ठीक है तो multimeter को पहले on करेंगे इसको मैंने ohm पर set कर दिया ohm का sign ऐसा होता है ohm पर set कर दिया 200 ohm पर मैंने set किया है ठीक है यह जो यल्लो वाला wire है यल्लो वाले wire पर मैंने एक इस पर black वाला लगा दिया और इस पर red वाला लगा दिया ठीक है अभी देखिए multimeter में दिखा रहा अपने को 2.6 ohm ठीक है तो इसको note down कर लेंगे 2.6 ohm दिखा रहा और इसको change करके red वाले side को check कर लेंगे ठीक है एक इधर पर लगा दिया और एक यह दूसरे wire में देखिए अभी यहाँ पर one दिखा रहा मतलब अपने को extend करने की जरूवत है इसकी range को ठीक है मैं 200 से इसको 2000 पर set कर दूँगा अभी देखिए multimeter 644 दिखा रहा है तो इससे सीधा सीधा दिख जाता है कि अपने को जो red वाला wire है वो primary side है क्योंकि उसका register ज्यादा है और जो secondary side है yellow वो अपने को इधर दिख जाता है कि 2.6 ohm है ठीक है इससे easily आप identify कर सकते हो ठीक है thank you for watching guys कोई भी query हो तो आप नीचे comment कर सकते हो and subscribe and like कर एक कई कर एक है ठीक है जाता है कर एंदног